हेलो दोस्तों, Study Mood में आपका स्वागत है। Bihar Excise Constable एग्जाम में 100 प्रश्न पूछे जाते हैं। ये 100 प्रश्न में 30 प्रश्न विज्ञान से पूछे जाते हैं। तो इस 30 प्रश्न के लिए आपके पास क्या रणनीति होनी चाहिए, कहाँ से प्रश्न ये पूछे जाते हैं, जीव विज्ञान, भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान का कौन कौन महत्वपूर्ण टॉपिक है, क्या आपका सिलेबस है, ये सभी जानकारी मैं इस वीडियो में दूंगा। अगर 30 में 30 प्रश्न आप सही करना चाह रहे हैं तो वीडियो ध्यान से देखिएगा। चलिए शुरुआत करते हैं कि आपके एग्जाम में 100 क्वेश्चन पूछे जाते हैं और 100 क्वेश्चन में सबसे महत्वपूर्ण जो भूमिका निभाता है वो सामान्य विज्ञान। अक्सर यहाँ पर अभ्यर्थी क्वेश्चन गलत कर कर आ जाते हैं। टोटल 30 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इस 30 क्वेश्चन में आपकी रणनीति होनी चाहिए कम से कम 25 प्लस सही करने की, और ये करना आसान भी है। बस आपको एक डायरेक्शन चाहिए, आपके पास एक अच्छा रणनीति होनी चाहिए जो मैं आप लोगों को दे रहा हूँ। आपको ये भी पता होना चाहिए कि हमको कम समय दिन बचा हुआ है, क्या पढ़े और क्या छोड़ दे। क्योंकि अक्सर आप देखिएगा कोई भी बुक उठाइएगा तो इतना आपको एक ही दिन में सोचिएगा पूरा बुक खत्म करने के लिए या पूरा सब्जेक्ट, 2 दिन 3 दिन पढ़िएगा फिर छोड़ दीजिएगा। मैं वैसा काम नहीं करता, मैं धीरे धीरे आदत धराता हूँ कोई भी अभ्यर्थी को 1 घंटा 2 घंटा 3 घंटा ऐसे पढ़ने की, और आप लोग का भी आदत यही पकड़ना पड़ेगा। ठीक, देखिए सामान्य विज्ञान है, इसमें अब देखिएगा टोटल जो 30 क्वेश्चन पूछे जाते हैं उसमें सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं भौतिकी से। भौतिकी के महत्वपूर्ण चैप्टर याद रखिएगा, और इसके लिए मैं कोई बुक रिकमेंड नहीं करता हूं ये कि आपको जाकर मार्केट से लाना है, वो मेरा लिखा हुआ बुक है या उस पर मुझे पैसा मिलेगा, ऐसा कुछ नहीं। आपके पास विज्ञान का या तो 9th का 10th का बुक होना चाहिए, अगर नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं। आपके पास लूसेंट है तो ठीक है, लूसेंट का आपको विज्ञान पढ़ लीजिए। क्राउन है तो ठीक है, क्राउन का आप पढ़ सकते हैं जो विज्ञान दिया हुआ है, या का लूसेंट का एक विज्ञान ही अलग से आता है वो भी है तो बहुत बेहतर है। मैं ज़्यादा इधर उधर देखिए 3 से 4 क्वेश्चन तो ऐसे होते हैं जो कि अपने दिमाग से आपको सोच कर वो आपके रट्टा मारने से नहीं, वो समय आपके दिमाग में सोचना पड़ेगा कि इसका आंसर क्या होगा। और कुछ न्यूमेरिकल बेस्ड क्वेश्चन भी आपको दिए जा रहे हैं क्योंकि पेपर को हार्ड करना है, तो वो मेरे जिम्मे में छोड़ दीजिए, मैं उसको करा दूंगा। ठीक, तो बुक कोई भी आपको जो अगर बुक नहीं है तो आप गूगल पर सर्च कर कर कोई भी टॉपिक पढ़ लीजिए, पर पता तो होना चाहिए ना कौन सा टॉपिक से पढ़ना है आपको। तो सबसे पहले भौतिक विज्ञान में देख लीजिए, यहाँ से गति बल और ऊर्जा, गति बल ऊर्जा से आपको पढ़ना है। ये एक महत्वपूर्ण टॉपिक है जिसमें गति के विभिन्न प्रकार, चाल, वेग, त्वरण, न्यूटन के गति के नियम जो अलग अलग नियम है उससे क्या आपको व्यंजक निकल कर आता है, किससे परिभाषा निकल कर आता है, तृतीय नियम से क्या आपको होता है, जैसे कि बंदूक से अगर गोली छोड़ा जाता है तो बंदूक पीछे की तरफ धकेलता है, ये सब आपको जो आता है ये क्वेश्चन न्यूटन के गति के नियम से आता है। फिर गुरुत्वाकर्षण बल और पृथ्वी पर गुरुत्वीय बल और चंद्रमा पर अगर कोई वस्तु ले जाता है तो उसके भार में परिवर्तन, यहाँ से आपको पढ़ने को मिलेगा। घर्षण के विभिन्न प्रकार, ऊर्जा संरक्षण के सिद्धांत और घर्षण या ऊर्जा के विभिन्न प्रकार, यहाँ से आप देख सकते हैं। तो ये जो महत्वपूर्ण टॉपिक है ये देख सकते हैं, ये गति बल और ऊर्जा के अंतर्गत आता है। बस आप ये वाला टॉपिक सर्च कर कर पूरा पढ़ लीजिए। और अगर आप सोच रहे हैं कि मैं पढ़ाऊं तो मैं विज्ञान का बहुत विस्तृत तरीका से आपका सिलेबस तैयार कर रहा हूं, मैं अभी खाली नहीं बैठा हूं, एक बार ध्यान में रखिएगा। आपके सिलेबस तैयार हो रहे हैं, मैं इसका आपको जरूर वादा कर सकता हूं कि आपके सिलेबस जो तैयार हो रहे हैं, एक बार अगर आप देख लीजिएगा, उस सिलेबस के अकॉर्डिंग क्वेश्चन कर लीजिएगा, यूट्यूब पर आएगा, एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट होगा, सभी तैयारी आपको कराऊंगा। बस कुछ समय हमें दे दीजिए कि हम भी आपके लिए मस्त एकदम बढ़िया सा रणनीति बनाकर और अच्छे से तैयारी आपकी एग्जाम से पहले करा पाए कि 85 से 90 स्कोर आराम से आप एग्जाम में कर कर आ जाओ। ठीक है, दूसरा है कि तरंग, जैसे कि ध्वनि तरंग का संचरण कैसे होता है, ध्वनि तरंग और प्रकाश तरंग, इससे संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं, यानी अनुदैर्ध्य तरंग अनुप्रस्थ तरंग से भी संबंधित क्वेश्चन होते हैं। सौरण की क्षमता वाला क्वेश्चन हो जाता है, जैसे कि जो आपको पूछा जाता है अलग अलग सुपरसोनिक, हाइपरसोनिक, ये सब इसी में आ जाते हैं, ठीक। आयाम, तरंगदैर्ध्य, आवृत्ति, ये बेसिक है, बेसिक ही आपको पूछा जाएगा, टेंथ पर है, ठीक। उष्मा से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं, देखिए तीसरा पॉइंट में उष्मा से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे। चौथा जो कि सबसे ज्यादा प्रश्न यहीं से पूछे जाते हैं, चौथा जो प्रकाश ऑप्टिक्स जिसे आप लोग बोलते हैं, इसमें गोलीय दर्पण, दर्पण में परिवर्तन, दर्पण प्रतिबिंब कैसे बनता है, प्रतिबिंब की दूरी कैसे पता चलेगा, ऊंचाई कैसे पता चलेगा, गोलीय लेंस के बारे में आपको पढ़ना पड़ता है, मानव नेत्र के बारे में क्योंकि ये भी आपको इसी का पार्ट है, और आपको जो विभिन्न आपको जैसे परावर्तन, अपवर्तन, तरंगदैर्ध्य, दृष्टि संबंध संबंधित जो आपको क्वेश्चन बनते हैं, और दूरबीन और सूक्ष्मदर्शी, ये आपको कहाँ से पढ़े, ये सभी टेंथ का सिलेबस है, क्योंकि आपके एग्जाम में टेंथ का ही तो क्वेश्चन पूछे जाते हैं ना, और ये CSBC का सिलेबस है, मैं CSBC का आपका सिलेबस दिखा रहा हूँ, ठीक। CSBC ने ये दिया है सिलेबस, टेंथ पर जो एग्जाम लेता था एक्साइज कांस्टेबल का, वो है आपका सिलेबस, तो इसे आपको ऑफिशियली समझना है। यहां से मात्र आप देखिएगा तो तीन से चार क्वेश्चन मात्र ये वाला आपको टॉपिक से आ जाता है, ठीक। फिर आप देखिएगा विद्युत और चुंबकत्व, विद्युत चुंबकत्व के, विद्युत के बारे में, चुंबकत्व के बारे में आपको पढ़ना होगा यहां से, ठीक। फिर हम बात करते हैं यहां से देखिएगा ब्रह्मांड। अक्सर आप लोग बोलते हैं कि सर आप सौरमंडल ब्रह्मांड के क्यों क्वेश्चन कराते हैं साइंस में, तो ये देखिए आपके साइंस में सिलेबस में ही दिया हुआ है, ब्रह्मांड से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे, सौरमंडल से संबंधित ग्रह उपग्रह, सौरमंडल, आकाशगंगा, रॉकेट, अंतरिक्ष शटल और बिग बैंग सिद्धांत से संबंधित प्रश्न जो पूछे जाएंगे यहाँ से। तो भौतिक विज्ञान में देखिएगा लगभग दस से ग्यारह क्वेश्चन भौतिक विज्ञान से पूछे जाते हैं। फिर हम आते हैं आपको रसायन विज्ञान, रसायन विज्ञान देख लीजिए, और रसायन विज्ञान में आप देखिएगा कि छः से सात क्वेश्चन, और अगर हार्ड पेपर करना है तो ये भी दस क्वेश्चन आपको आठ से दस क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो हार्ड पेपर हो जाता है, क्योंकि रसायन विज्ञान में तो थोड़ा क्वेश्चन जो होते हैं और, और की अपेक्षा आप लोगों को हार्ड लगते हैं, लेकिन बहुत ही आसान सब्जेक्ट है रसायन विज्ञान। पदार्थ की प्रकृति आपको संबंधित क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब परमाणु संरचना जो कि आप अक्सर पढ़े होते हैं लूसेंट से या और, और कोई बुक से, या आपको नाइन्थ टेंथ में भी ये पढ़ना था, तो यहाँ से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ये रेडियो सक्रियता से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे। नाभिकीय ऊर्जा, नाभिकीय संयंत्र जो अलग अलग अपने देश में भी है और ये साइंस में भी क्या होता है, कैसे होता है, इसमें ऊर्जा का कैसे बनता है, ये सब संबंधित क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक। फिर ऑक्सीकरण अवकरण, ऑक्सीडेशन और रिडक्शन, यहाँ से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक। रासायनिक बंधन, केमिकल बॉन्ड से अलग अलग जो बॉन्ड बनता है उससे संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। रासायनिक अभिक्रिया, केमिकल रिएक्शन से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जैसे शुष्क सेल हुआ, विद्युत रसायन, यहाँ से प्रकाश रसायन, अलग अलग जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं इसी टॉपिक से पूछे जाते हैं, ठीक। फिर आप बा, बात करते हैं ईंधन, पक्का यहाँ से क्वेश्चन आता है ईंधन से, जैसे बायोमास हुआ, बायोगैस हुआ, फॉसिल ईंधन हुआ, जैसे कोयला, ये सब आपको क्या होते हैं, जीवाश्म ईंधन होते हैं। पेट्रोलियम, पेट्रोलियम का निर्माण कैसे होता है, प्राकृतिक गैस में क्या क्या मिलते हैं आपको, ईंधन का विलक्षण मतलब ईंधन का कैसे आपको उच्च मान होना चाहिए, ईंधन का क्या आपका विशेषता होना चाहिए, ये सब आपको पूछा जाता है। फिर हम देखेंगे धातु अधातु, मतलब कि मेटल और नॉन मेटल से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इनकी क्या उपयोग है, जैसे कि चालक, अचालक, अर्धचालक, यहाँ से भी क्वेश्चन बनते हैं, ठीक। फिर कार्बन और उसके यौगिक, कार्बन और उससे यौगिक से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं। टोटली देखिएगा ये टेंथ पर आधारित सिलेबस है और रोक रोक कर ये आपको देखिएगा, अगर एक एक पॉइंट भी गूगल पर सर्च कर कर आप पढ़ते हैं तो आपका सिलेबस खत्म हो जाएगा, नहीं तो मैं तो आपको सभी एक एक पॉइंट पढ़ाने वाला हूँ, चिंता मत कीजिएगा, ठीक। फिर आप देखिएगा विलयन सोल्यूशन से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक, कि मूलतः आपको ज्ञात करना होगा, या कोलाइड विलयन किसे कहा जाता है, कोलाइड किसे कहा जाता है, यहाँ से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं। फिर हम बात करते हैं जो कि महत्वपूर्ण है जीव विज्ञान, 10 से 12 प्रश्न यहाँ से पूछे जाते हैं जीव विज्ञान से, और सबसे अधिक प्रश्न यहीं से आते हैं जीव विज्ञान से। और जीव विज्ञान का क्वेश्चन जो होता है थोड़ा आपको रट्टा मारने वाला होता है, यानी कि अगर अगर मन से नहीं पढ़े तो रट्टा मारना ही पड़ेगा आपको। कुछ तो क्वेश्चन रट्टा मारने वाला होता ही है, इसमें कोई डाउट नहीं है, मैं आप लोगों को बरगला नहीं रहा हूँ। कुछ जो क्वेश्चन होता है रट्टा मारने वाला होता है, जो कि मैं कराऊंगा आप लोगों को, चिंता मत कीजिएगा, बस एक दो बार पढ़ लीजिएगा, याद हो जाएगा। जीवन के ढंग जैसे ये संबंधित क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ये आपको मुख्यतः देखिएगा ना तो ये आपको पर्यावरण और पारिस्थितिकी से संबंधित क्वेश्चन बन जाता है, ठीक, ये ध्यान में रखिएगा। फिर सजीव जगत में जैव जैव व्यवस्था, ये आपको जीव विज्ञान पूर्णतः यहाँ से स्टार्ट होता है, ठीक। और यहाँ से आपको देखिएगा कि कोशिका की संरचना से संबंधित प्रश्न पूछे ही जाएंगे। कोशिका विभाजन जो अलग अलग होता है, जैसे मोटोसिस होता है, मियोसिस होता है, ये से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे, माइटोसिस और मियोसिस, ठीक। अब फिर हम बात करते हैं जैव प्रक्रिया, लाइफ प्रोसेस। तो कुछ जो है बायोलॉजी आप देखिएगा ना तो इसमें कुछ इन्वायरमेंट का भी टॉपिक है, इकोलॉजी का भी टॉपिक है, जीव विज्ञान का भी टॉपिक है, मतलब कि जंतु विज्ञान का भी है, प्राणी आपको प्राणी विज्ञान मतलब कि बोटनी के भी है, ठीक। तो यहाँ से भी क्वेश्चन आपको बनता है। साथ में आप देखिएगा कि प्लांट वाला संबंधित क्वेश्चन भी बन, बन जाता है, ठीक। तो क्वेश्चन सभी ध्यान में देखना है, ऐसा नहीं है कि एक टॉपिक छोड़ दे रहे हैं, नहीं, एक टॉपिक से मान लो उसी से क्वेश्चन आ जाएगा तो, तो आपको ध्यान से देख लेना है टॉपिक। पोषण देखिएगा, विटामिन विटामिन यहीं से आपको पढ़ने को मिलेगा। अब प्रकाश संश्लेषण यहाँ से, श्वसन, रक्त परिवहन, प्रजनन, लैंगिक अलैंगिक प्रजनन, उत्सर्जन, ये तो ये जैव प्रक्रिया है, लाइफ प्रोसेस, यहाँ से ये आपको सभी संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं, ठीक। फिर हम बात करते हैं भोजन उत्पादन और भोजन के संसाधन प्रबंधन, यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। कीट नियंत्रण कैसे होगा, भोजन संरक्षण के कैसे होगा, जंतु के भोजन से प्राप्ति, जैसे कि भोजन नहीं खराब हो उसमें कौन सा केमिकल मिलाया जाए। फिर हम बात करते हैं स्वास्थ्य से, मतलब कि कुपोषण जनित बीमारियां जो अलग अलग व्याधियां उत्पन्न होती है, प्रदूषण संबंधित रोग जो उत्पन्न होते हैं, अनुवांशिक और हार्मोनल बीमारी जो होते हैं, प्राथमिक उपचार क्या होना चाहिए अगर कोई भी बीमारी होता है तो, ठीक, एड्स के बारे में। तो ये आपको देखिएगा ये सभी टॉपिक दिए हुए हैं, और अगर इसे आप नहीं कर कर जाइएगा तो कैसे आप कहिएगा कि हम सिलेबस पढ़ कर गए थे और एग्जाम में हमारे से क्वेश्चन नहीं आया, ठीक। तो सिलेबस पढ़ लीजिएगा तो आप, आपका क्वेश्चन आ ही जाएगा एग्जाम में, आप बना लीजिएगा। मानव और इनका पर्यावरण, मृदा, वायु और जल प्रदूषण से संबंधित क्वेश्चन बनता है। ओजोन परत के देखिएगा जो डिप्लेशन हो रहा है, क्षरण हो रहा है, वहाँ से क्वेश्चन बनेगा। जीवों के पीड़क नाशकों का सांद्रण, पारिस्थितिकी संतुलन देखिए यहाँ पर दिया हुआ है क्वेश्चन, यहाँ से संबंधित क्वेश्चन। फिर आपको देखिए मुख्य रूप से पर्यावरण पारिस्थितिकी के जीवमंडल का आहार श्रृंखला क्या होता है, ऊर्जा प्रवाह जो होता है ये क्या होता है, जलीय ऊर्जा प्रवाह क्या होता है, स्थलीय ऊर्जा प्रवाह क्या होता है, ऊर्जा चक्र क्या होता है, ठीक, जल चक्र, कार्बन चक्र, नेत्रजन चक्र, ये सब जो आपको नेत्रजन मीन्स की नाइट्रोजन साइकिल जिसे बोला जाता है, ये कैसे होते हैं, ठीक। ये संबंधित देखिएगा टोटल मैंने आपको करा दिया, महत्वपूर्ण टॉपिक जो यहाँ पर था वो मैंने आपको बता दिया विज्ञान का।
अब आपको क्या ध्यान में रखना है कि जितना भी टॉपिक बताया इसको ध्यान से आपको पढ़ लेना है। मैं तो पढ़ाऊंगा ही, आप चिंता मत कीजिए, लेकिन आप लोग भी अपने मन से जब पढ़िएगा ना तो रिवीजन के तौर पर जल्दी जल्दी रिवीजन हो जाएगा। जो जो मैं पढ़ाऊंगा कोशिश कीजिएगा आप लोग नोट्स बना लेने के लिए, क्योंकि मैं विस्तृत पढ़ाने के लिए जो योजना बना रहा हूं आप लोगों को वो आपके लिए ही लाभदायक होगा। और पक्का मुझे पता है कि अगर इस तरीका से आप तैयारी करोगे तो आपका एग्जाम में पचासी प्लस स्कोर कोई नहीं रोक सकता। जिस दिन एग्जाम देकर आओगे पूरे दावे के साथ कह सकते हो कि मैंने एग्जाम अच्छा दिया है और मेरा सिलेक्शन होना तय है। बाकी जो पेपर आउट होता है, जो जो ब्लूटूथ वाला होता है, वो CSBC से उसका चल रहा है। CSBC ही कार्रवाई कर सकता है, हम लोग नहीं कार्रवाई कर सकते हैं। हाँ, CSBC के आँख खोल सकते हैं, CSBC को जरूर ये बता सकते हैं कि ये सब हो रहा है धांधली और इसको रोका जाए। और सरकार भी आप देख रहे हैं इस समय के जो सरकार आया है कुछ ना कुछ जरूर इस पर एक्टिव है और उनके भी ये बात पहुंचाया जा रहा है, पहुंचाया जाएगा। तो आपको पढ़ाई करना ही होगा। Bihar Police Constable का भी नहीं भर्ती आएगा, उसमें भी ये काम आ जाएगा आपका, उसमें भी यही सिलेबस तो पढ़ना पड़ेगा, तो उसमें भी एग्जाम निकल जाएगा आपका। ठीक, फॉरेस्ट गार्ड फॉरेस्टर में भी आपको अच्छा खासा प्रश्न साइंस का सही हो जाएगा। तो सभी को टारगेट करते हुए पढ़िए ना, पढ़िएगा तभी तो आगे बढ़िएगा। मेरा है कि आपको अच्छे रणनीति के तहत पढ़ा दूँ। ये जितना भी मैंने आपको टॉपिक बताया सबका मैं तैयार कर रहा हूँ। टोटल हम देखेंगे कि एक हज़ार विज्ञान का क्वेश्चन सिर्फ मैं तैयार कर रहा हूँ एक्सप्लेन के साथ। ठीक, ये एक हज़ार विज्ञान के क्वेश्चन जो आपको मिलेगा तो आप आराम से तीस में तो आराम से अट्ठाईस क्वेश्चन तो कर ही सकते हैं, इतना मैं दाया दावा के साथ आपको कर सकता हूँ। ठीक, बाकी दो तीन क्वेश्चन आपके दिमाग के ऊपर रहेगा कि आप उस समय कैसे उस क्वेश्चन को टैकल करते हैं। मेरा ये होता है कि एग्जाम में वही लोग का एग्जाम नहीं निकलता है जो क्वेश्चन गलत कर कर आ जाते हैं। आने वाला क्वेश्चन, आने वाला क्वेश्चन आपसे गलत कभी नहीं होना चाहिए, प्रैक्टिस ज़्यादा आपको कराना है। ठीक, तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा और विज्ञान का भी जल्दी से मैं क्लास स्टार्ट कर रहा हूँ, आप लोग जरूर देखिएगा। वीडियो देखने का बहुत बहुत धन्यवाद।